जीनियस ये शब्द सुनते ही दुनिया के सबसे महान साइंटिस्ट एलवर डाइस्टेन याद आते हैं जिन दुनिया का सबसे बुद्धिवान भेक्ती माना जाता है यहां तक कि नई 14th मार्च उनका वर्थ दे जीनियस डे के रूप में मनाया जाता है इस वीडियो में ग्रेट साइंटिट एलवर डाइस्टेन की दस ऐसी बात जानेंगे जो के आपने किताबों में नहीं मिलेगी और आपने कभी सुनी होगी तो शुरू करते हैं तो शायद आप में से बहुत लोग के फेवरेट साइंटिस्ट आइस्टेन हो लेकिन क्या आप जानते हैं कि आइस्टेन के फेवरेट साइंटिस्टेन कोन थे तो वो थे गेलीलियो गेलीली एक बार अलवर आइस्टेन की वाइप से पूझा गाया था क्या आप अपने हजबेंट की थियोरिस को समझते हो उन्होंने कहा नहीं और साथ में ये भी कहा लेकिन मैं अपने हजबेंट को समझती हूँ और इन पर वरोसा किया जा सकता है इतने वड़े सैंटिस्ट होने के बावजूद भी आइस्टेन को कार चलाना नहीं जानते थे और इन्हें समुंदर यात्रा बहुत पसंद थी लेकिन इनको तिरना नहीं आता था फैक्ट नमर सेवन जब आइस्टेन पेदा हुए तो उनका सेरबागी बच्चों के मुकाबले बहुत ज़्यादा बड़ा था और डोक्टरों ने इनसे कह देता कि मानसिक तोर से ये बिखलांगे और आइस्टेन ने सास सारी की उमर से पहले पढ़ना शुरू नहीं किया था और आइस्टेन ने हमेशा लड़ते हुए स्कूल जाते थे फैक्ट नमर 6 आइस्टेन की 4 साल की उमर होने तक वो कुछ भी नहीं बोल पाते थे एक बार वो अपने पेरेंट्स के साथ खाना खाते हुए अचानक पहली बार बोले सूप कितना गरम है ये सुनने की बाद आइस्टाइन के पेरेंट्स शोक्ड हो गए थे फेक्ट नम्मर फाइव ये तो आप जानते होंगे आइस्टाइन को बचपन में मनमुद्धी वाला लड़का माना जाता था टीचरों ने ये तक कहे जाता कि ये बंदा यानि कि आइस्टाइन ये लड़का जिंदगी में कुछ नहीं कर पाएगा वो ही लड़का दुनिया का सबसे मान साइंटिस्ट बना फेक्ट नम्मर फोर जेसा कि मैंने आपको बताया आइस्टाइन को मनमुद्धी का जाता था एक बार आइस्टाइन के मेध के प्रोपेशन ने आइस्टाइन को लेज़ी डौ कह दिया था आइस्टाइन पढ़ाई में ज़्यादा अच्छे नहीं थे लेकिन उनका फेब्रेक सब्जेक्ट मेहत ही था फैक्ट नमर त्री सन अनिस्टाइन को इस्राइल की तरफ से राष्टेपती बनने का ओफर आया था लेकिन उनका ने ये केकर ओफर को मना कर दिया कि वो पोलेटिक्स के लिए नहीं बने बलकि साइन्स के लिए है फैक्ट नमर टू आइस्टाइन को पूरे फोकस के साथ काम करने के लिए वो अपने आरम में कभी कसर नहीं छोड़ दे थे इसलिए वो अपने पूरे दस गंटे की नीम लिया करते थे ताकि वो अपना काम अच्छे से कर सके आइंस्टेन के पास बहुत सारे टीनेजर आया करते थे वो उनसे अपनी सक्सेस का रास पूछते थे एक बार एक टीनेजर आया और उनसे पूछने रगा कि सर दुनिया में आपका इतना बड़ा नाम है और लोग आपकी तारिफे करते हुए ठकते नहीं है पिलीज मुझे बताई कि महान बनने के लिए सीक्रेट तरीका क्या है तो जानते हैं दोस्तों आइस्टाइन ने क्या कहा सिर्फ एप शब्द लग तो भाई आपको इस वीडियो का सेकंड पार्ट शीए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आगन को दवा देना जिससे आपको हमार इस वीडियो का सेकंड पार्ट मिल पाए और इस वीडियो को पसंद नहीं हो या आपको इस वीडियो से कुछ जानने के मिला हो तो प्लीज आर इस वीडियो का एक लाइक कर देना और आप दूसरे को भी शाद इसको नोल इसको शेर कर सकते हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेर कर देना और आपकी बहुत जरुत हैं